हेलो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ ओपन कैलकुलेटर में अलग अलग फंक्शंस देख रहे हैं। इसमें सिर्फ कैलकुलेशन ही नहीं बल्कि आप कुछ टेक्स्ट भी टाइप करके रख सकते हैं, कोई लिस्ट भी रख सकते हैं और ज़रूरत पड़े तो उस डेटा का एनालिसिस भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक सिंपल एम्प्लॉय लिस्ट बना रहा हूँ। यहाँ पर पहला कॉलम लेते हैं नेम, बाद में लेते हैं एज, बाद में एजुकेशन और उसके बाद में उसकी पोस्ट लेते हैं, जैसे कि नेम अनिल, राजेश, नरेश, संजय। इस तरह से हम लोग ले सकते हैं। इस तरह से हमने एक लिस्ट बना ली है और लेकिन ये काफ़ी सीधी सिंपल दिखती है तो इसलिए हम लोग इसको अच्छे से बनाते हैं। इसको फॉर्मेटिंग के सभी ऑप्शंस अवेलेबल है। यहाँ आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं जिससे कि वो दिखने में फ़र्क आएगा। इसका हम फॉन्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं। इसे हम लोग इस फॉन्ट में लेकर इटैलिक कर देते हैं और इस तरह से आप बना सकते हो। और ये देखिए, डिफ़ॉल्ट में सेल में जो नाम है वो लेफ़्ट साइड में आ रहा है और ये जो टेक्स्ट है ये लेफ़्ट साइड में आ रही है। इतने सेल में आप देखेंगे इतनी जो जगह छूटी है इसमें लेफ़्ट हैंड में। अगर हमें ये बीच में चाहिए सेल के तो इन्हें सिलेक्ट करके हम लोग सेंटर अलाइन कर सकते हैं ताकि ये इस सेल के सेंटर में आ जाएगा। देखिए, हमने सिर्फ इतने ही सिलेक्ट किए थे तो इतना ही आया, लेकिन ये जो है इसमें नहीं आया। हम इसे भी सिलेक्ट करके इसे सेंटर अलाइन कर देते हैं।
इसे यहाँ पेस्ट करता हूँ और अब देखिए कि ये जो लेटर है ये थोड़े बाहर जा रहे हैं। एक्चुअली ये जो टी लेटर है ये इस कॉलम में नहीं है, उसी कॉलम में है। हम यहाँ क्लिक करेंगे और ड्रैग करेंगे तो इसकी विड्थ बढ़ेगी। देख रहे हैं ये इस तरह से, और जिस तरह से हम लोग इसको बदल सकते हैं। कुछ फॉन्ट्स में खास फर्क नहीं होने की वजह से हमें ठीक से दिखाई नहीं देता। अब इसमें डिफरेंस दिखाई दे रहा है। और इसमें हम लोग कलर जो चाहे हमें ले सकते हैं। इसे आप अंडरलाइन भी कर सकते हो और बाकी भी फंक्शंस इसमें अप्लाई होते हैं। देखिए ये जो साइज़ है इनका ये दस पॉइंट का है, लेकिन इनका साइज़ हो गया है तेरह, जो कि इसके अनुसार वैसे गलत काम है। मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए किया है। हम लोग इस टाइटल का फॉन्ट साइज़ बड़ा रखते हैं जो कि थोड़ा दिखने में अच्छा रहेगा। इस तरह से आप टेक्स्ट टाइपिंग भी कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो इससे बड़े कॉलम्स, कितना भी बड़ा डाटा यहाँ कर सकते हो, और जब बड़ा हो जाएगा तो आप स्क्रॉल बार्स को ड्रैग करके ऊपर नीचे कर सकते हो। Thank you.